सो है गाइस, आज के इस वीडियो में आपको सीखने के लिए मिलेगा कि आप किस तरह से Instagram पे जो मल्टीपल फोटो वाली आप पोस्ट करते हो, यानी कि फोटो अपलोड करते हो, उस पर आप म्यूजिक या सॉन्ग किस तरह से लगाओगे। यानी कि Instagram पे जो कुछ भी आप Instagram पे फोटो लगाते हो, अपलोड करते हो, उस पर आप सॉन्ग या म्यूजिक किस तरह से लगाओगे, मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। और हाँ गाइस, अगर आप में ये फीचर नहीं शो कर रहा है म्यूजिक या सॉन्ग वाला, तो किस तरह से आप इस फीचर को अपने Instagram अकाउंट में लाओगे, यह भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। उसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने Instagram post पे जो भी म्यूजिक या लगाए हो उसको आप चेंज किस तरह से कर सकते हो। उसके साथ साथ आप किस तरह से Instagram पे जो भी photo अपलोड करते हो उस पर सॉन्ग किस तरह से ऐड कर सकते हो, जो भी ट्रेंडिंग सॉन्ग किस तरह से आप फाइंड कर सकते हो Instagram पे, मैं आपको ये सब बताने वाला हूँ। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। और हाँ गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसी तरह का वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ गाइज, हमने Instagram को ओपन कर लिया है और आप भी ओपन कर लेना। Then आपको ऊपर की साइड प्लस वाले आइकन पर यहाँ पे क्लिक करना है। आपको मैं टिक करके दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे प्लस का आइकन दिखेगा। जस्ट आप जैसे ही क्लिक करते हो तो कुछ इस तरह से आपको देखने के लिए मिलेगा। जस्ट यहाँ से आपको पोस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो कुछ इस तरह से पोस्ट लिखा हुआ रहेगा। आ, सो आप जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ से आपकी गैलरी खुलकर ओपन हो जाएगी। यहाँ से जिस भी फोटो पे आप सॉन्ग या ऑडियो म्यूजिक लगाना चाहते हो उस फोटो को आपको सेलेक्ट कर लेना होगा।
सो हाँ, अगर आप photo सेलेक्ट करते हो तो फुल photo किस तरह से सेलेक्ट करोगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए, उसके लिए तो सबसे पहले तो photo को सेलेक्ट करना होगा, जिस भी photo को आप फुल सेलेक्ट करना चाहते हो आ, कुछ इस तरह से। और हाँ गाइस, फुल सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा, जो कुछ इस तरह से यहाँ पे दिख जाएगा। एंड ये हो गया फुल photo. और मल्टीपल photo यानी कि एक से अधिक photo के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, जिससे क्या होगा कि मल्टीपल photo सेलेक्ट होने लगेगा। आप जितना चाहो जितना photo आप यहाँ से ऐड कर सकते हो, पाँच सात आठ दस photo आप इजीली यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। Then photo select कर लेते हैं। सो हमने photo को सेलेक्ट कर लिया। Then यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और कुछ इस तरह से अगर आप Instagram पे जो photo सेलेक्ट किया, अगर आप उसमें एडिटिंग वगैरह करना चाहते हो, फिल्टर वगैरह ऐड करना चाहते हो, तो आप इजीली यहाँ पे क्लिक करके ऐड कर सकते हो। यहाँ से मैं आपको क्लिक करके दिखा दे रहा हूँ। अगर आप फिल्टर वगैरह ऐड करना चाहो तो इजीली आप फिल्टर ऐड कर सकते हो, जो कि कुछ हद तक ठीक रहता है, पूरी तरह से ठीक नहीं रहता है। अगर आप थोड़ा बहुत एडिटिंग वगैरह एडजस्टमेंट वगैरह करना चाहते हो तो जस्ट आपको photo पे क्लिक करना है। सो आप जैसे ही photo पे क्लिक करते हो तो कुछ इस तरह से एडिट का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ से आप थोड़ा बहुत लाइटिंग वगैरह एडजस्ट कर सकते हो। और हाँ, आप म्यूजिक या सॉन्ग लगाने के लिए आप यहाँ पे भी क्लिक कर सकते हो। जस्ट आपको म्यूजिक वाले आइकन पे क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पे बहुत सारे सॉन्ग, म्यूजिक, ऑडियो, साउंड, बहुत सारा चीज़ आपको यहाँ पे सजेस्ट किए जाते हैं। अगर आपको पसंद आता है म्यूजिक या सॉन्ग तो अच्छी बात है, नहीं आता है तो आपको ऊपर की साइड सर्च का आइकन दे दिया जाता है, जहाँ से आप अपने हिसाब से मन पसंद जो भी सॉन्ग आपको अच्छा लगे आप सर्च कर सकते हो। मैं सजेस्ट करूँगा हमेशा ट्रेंडिंग सॉन्ग यूज करना अपनी पोस्ट पे, क्योंकि क्या होता है कि ट्रेंडिंग सॉन्ग अगर आप यूज करते हो तो बहुत सारे इंस्टाग्राम क्रिएटर्स के पास आपका इंस्टाग्राम बूस्ट करता है आपकी पोस्ट को और आपका लाइक मिलेगा, आपको फॉलोअर्स भी गेन होगा आपको इस Instagram post से।
कि आप
तो आपको अगर लाइक वगैरह चाहिए तो हमेशा ट्रेंडिंग सॉन्ग यूज करना, नहीं तो आप इजीली जो भी आपको पसंद आता है वही सॉन्ग यूज कर सकते हो अपने हिसाब से, जो भी आपको सॉन्ग अच्छा लगे। आ, मैं ट्रेंडिंग सॉन्ग यूज किया हूँ, जिससे क्या होगा कि लाइक वगैरह हमको भर भर के मिलेगा। तो चलिए यहाँ से कैप्शन वगैरह लिख लेते हैं और कैप्शन लिखने के बाद आपको यहाँ पे टैग पीपल का ऑप्शन मिलता है, जहाँ से आप कोलैबोरेट वगैरह कर सकते हो, कोलैब वगैरह कर सकते हो किसी दूसरे क्रिएटर के साथ, दूसरे अकाउंट के साथ आप कोलैब वगैरह कर सकते हो, जिससे क्या होता है कि उसके ऑडियंस के पास आपका Instagram post जाएगा, भर भर के मिलेंगे, कमेंट भर भर के और फॉलोअर्स भी बढ़ जाएंगे आपके Instagram post पे।
जिससे लाइक
और हाँ गाइज, चलिए यहाँ से टैग कर लेते हैं, देन यहाँ से शेयर करते हैं और यहाँ से शेयर वाले ऑप्शन पे जैसे हम क्लिक करते हैं और बहुत सारा नया नया आपको ऑडियंस का एक न्यू फीचर आपको देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप क्लोज फ्रेंड में आप Instagram post को करना चाहते हो तो इजीली आप यहाँ से क्लोज फ्रेंड में भी कर सकते हो, अदरवाइज हम यहाँ से रहने देते हैं। जो भी फॉलोअर्स हैं उसको हमारा Instagram post दिखना चाहिए। और ये रहा फीचर, न्यू फीचर है। अगर आपको ये फीचर नहीं मिला है तो इसको किस तरह से अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में ला सकते हो, मैंने इस पर वीडियो बना दिया, अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो देख लीजिए। यहाँ से शेयर करते हैं तो हमारी पोस्ट शेयर हो चुकी है और अपनी प्रोफाइल पे आते हैं, रिफ्रेश थोड़ा सा कर लेते हैं और आप देख पाओगे कि हमारा Instagram post हो गया है।
और
हाँ गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाया हूँ कि आप किस तरह से फुल फोटो में Instagram पे अपलोड कर सकते हो, जिस पर म्यूजिक या सॉन्ग लगा सकते हो, यानी कि मल्टीपल फोटो वाली पोस्ट पे म्यूजिक और सॉन्ग किस तरह से आप लगा सकते हो, मैंने आपको सिखाया आज की इस वीडियो में। और हाँ गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।